हेलो, नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपको बताऊंगी कि जो श्री कृष्ण जी ने कहा है, शांत होकर सुनो और निराश मत हो, तो आज हम यही आपको बताने वाले हैं। कभी कभी अपने ही अपनों का ऐसा तमाशा बनाते हैं कि वे अपना कहलाने के लायक नहीं होते। सोच भले ही नहीं रखो, लेकिन संस्कार पुराने ही अच्छे हैं। ज़िंदगी जब कठिन हो जाती है तो ढोलक बजाने वाले और हंसने वाले अपनी जान पहचान वाले लोग ही होते हैं। परिवार वही आगे महान बनता है जहाँ मुखिया समझदार हो। ज़िंदगी में धोखा मिले तो ना हो, बल्कि शुक्र मनाओ कि किसी दोगले इंसान से पीछा छूटा। परिवर्तन से मत डर, अगर कुछ अच्छा खो सकते हो तो आप उससे भी अच्छा कर सकते हो। जो तुम्हें चाहेगा वह तुमसे कुछ नहीं चाहेगा, यही अटूट सत्य है। करने दो जो कर आपकी बुराई करते हैं। ऐसी छोटी छोटी हरकतें छोटे लोग ही करते हैं। अगर आपको कुछ लोगों ने आपका साथ नहीं दिया तो समझ लीजिए आपसे उनका मतलब निकल गया। आजकल तो जितना सीधा और शांत होता है वह उतना ही खतरनाक होता है। मैं उसी बात का जिम्मेदार हूँ, मैंने कही है उसका नहीं जो तुमने समझी। संबंधों को बांध कर रखना एक कला है, लेकिन संबंधों को निभाना एक साधना है। ज़िंदगी में हम कितने सही और कितने गलत है यह सिर्फ दो ही जानते हैं, परमात्मा और दूसरा अपनी अंतरात्मा। हासिल कर लीजिए। अगर आपने स्वार्थ के लिए किसी का इस्तेमाल कर कीजिए। दुनिया में माता पिता ही ऐसे इंसान होते हैं जो चाहते हैं मेरे बच्चे को कोई निराशा ना हो और ज़्यादा कामयाब हो, मतलब दुनिया के खूब सुख मिले। जो धोखा खाने और दुख मिलने के बाद भी रास्ते पर नहीं जाता और ईमानदारी से अपना कार्य करता रहता है, ऐसा इंसान ईश्वर को सबसे प्रिय होता है। अंत में ऐसे इंसान की जीत निश्चित होती है। जो हमें समझदार समझा नहीं सका उसे हक है कि वह हमें बुरा ही समझे। कुछ लोग मुझे अपना कहा कहते हैं, क्या कहूँ तो सिर्फ कहा ही करते हैं। ये रिश्ते को वक्त पर वक्त बदल देना ज़रूरी होता है, जितना पौधे को वक्त पर पानी देना। कोई कितना भी बोले अपने आप को शांत रखो, क्योंकि आंधी कितनी भी तेज हो समुंदर को सूखा नहीं सकती। दुनिया में वही शख्स उदास रहता है जो खुद से ज़्यादा दूसरों की परवाह करता है। झुकना बहुत अच्छी बात है जो नम्रता की पहचान है, पर आत्म सम्मान को खोकर झुकना खुद को खोने के समान होता है। एक कहावत है कि मेंढक को चाहे सोने की ईंट पर भी बिठा दो, वह छलांग नीचे ही लगाएगा। वैसे ही कुछ लोग कहते हैं कि सच और झूठ बोलने वाले चेहरे को परखना देना, क्योंकि यहाँ लोग झूठ भी बहुत सफाई से बोलते हैं। जो लोग साल को बदला देते हैं, हमने साल भर लोगों को बदलते देखा है। जब समय और हालात खबर होते हैं तो अपने और उनसे उनकी गई उम्मीदें सब टूट जाती हैं। रोए बगैर तो प्याज भी नहीं छिलती, फिर यह तो ज़िंदगी है, ऐसे कैसे कट जाएगी। सब लोग यही संपत्ति और शरीर चाहे साथ दे या ना दे।
पर यह लेकिन स्वभाव, समझदारी और सच्चे संबंध हमेशा साथ देते हैं। अहंकार और गुरूर दोनों ही जीवन के सबसे मोटे दुश्मन हैं, क्योंकि यह ना तो आपको बदल सकते हैं और ना कोई अपना होना चाहता है। पैसा सिर्फ लाइफस्टाइल बदल सकता है, दिमाग, नीयत और किस्मत नहीं। सुकून दुनिया की सबसे महंगी चीज़ है। एक झूठ तुमसे हजार झूठ बुलवाएगा, तुम सच बोलोगे क्योंकि समझने वाला वह समझ जाएगा। प्रिय दर्शकों, आपने हमें बहुत प्यार दिया और आपका यह प्यार हमेशा बनाए रखें और आपके जीवन में ऐसा ही ज्ञान अर्जित करते रहें। यही ज्ञान आपको जीवन में सफल बना सकता है। जो मनुष्य इस ज्ञान को सुनेगा, समझेगा और अपने जीवन में उतारेगा, उस मनुष्य के जीवन में कितना भी बड़ा दुख क्यों ना आए, वह उसे हंसते हंसते पार कर देगा। दोस्तों, कमेंट में जय श्री राधे कृष्णा और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। दोस्तों, हमारी ज़िंदगी में खूबसूरत लोग बहुत आते हैं, लेकिन जो ज़िंदगी को खूबसूरत बना दे ऐसे लोग कम आते हैं। सिर्फ पहनावा ही नहीं, सोच भी ब्रांडेड होनी चाहिए। अपनी तारीफ़ खुद ही कर लिया करो, क्योंकि बुराई करने के लिए तो रिश्तेदार बैठे हैं। कलम तभी साफ और अच्छा लिख पाती है जब वह रुक रुक कर चलती है। वही हाल ज़िंदगी में इंसान का है। शीशे जैसे साफ दिल तो हमेशा बिखर जाते हैं। जहाँ पौधे और पानी साथ हो वहाँ हरियाली अपने आप आ जाती है। जीवन भी यही है, जहाँ मन की सरलता और परिवार के संस्कार हो, वहाँ ज़िंदगी में हरियाली आ जाती है। किसी को गलत समझने से पहले एक बार उसके हालात समझने की कोशिश ज़रूर कर लेना, क्योंकि चाहता है खुद को बदलना। किसी को नफ़रत किसी को प्यार बदल देता है। पके हुए फल की तीन पहचान होती है, एक तो नरम होता है, दूसरा वह मीठा होता है और तीसरा उसका रंग बदल जाता है। इसी तरह अच्छे और प्रवे व्यक्ति भी तीन पहचान होती है, पहली उसमें नम्रता होती है, दूसरी उसकी वाणी में मिठास होता है और तीसरा उसके चेहरे पर आत्मविश्वास होता है। घमंड में मत रहिए, अर्श से फर्श तक आने तक वक्त नहीं लगता। नसीब में कुछ रिश्ते अधूरे होते हैं, मगर उसकी यादें बहुत खूबसूरत होती है। जो उन्हें अनदेखा करे, तुम उसे पहचानने से इनकार कर दो। जिक्र से नहीं फिक्र से पता चलता है कि इस दुनिया में आप अकेले कमाते हो और पूरा घर खाता है तो घमंड मत करना अपनी पहचान का। धन्यवाद दोस्तों, आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर कीजिए ताकि आगे भी आप तक वीडियो पहुंच सके। और और कमेंट बॉक्स में राधे राधे ज़रूर लिखिएगा।